सावन के पवित्र महीने का आज तीसरा सोमवार है। भगवान शिव के पूजा और जलाभिषेक के लिए यह दिन बेहद खास होता है। तीसरा सोमवार हरिहरात्मक होता है, इसलिए इस दिन भगवान शिव के खास शिवलिंग की पूजा से भगवान शिव और विष्णु दोनों की कृपा बरसती है। इतना ही नहीं, भगवान भोले भक्तों की सभी मनोकामनाएं भी पूर्ण करते हैं। इस बार सावन के तीसरे सोमवार को कई अद्भुत सहयोग भी है। काशी के ज्योतिषाचार्य पंडित संजय उपाध्याय ने बताया कि सावन का तीसरा सोमवार शुक्ल पक्ष में पड़ रहा है। इस दिन अश्लेषा नक्षत्र है और याइज नामक योग का निर्माण हो रहा है, जो बेहद शुभकारी है। इसके अलावा इस दिन सौम्य नामक योग भी बन रहा है, जो इस सोमवार को और भी खास बनाता है। पंडित संजय उपाध्याय ने बताया कि सोमवार हरिहरात्मक है क्योंकि यह शुक्ल पक्ष में शुरू हो रहा है। इस दिन भगवान शिव के शंकर नारायण शिवलिंग की पूजा करनी चाहिए। इस शिवलिंग की पूजा के दौरान हमें उस पर बेलपत्र और तुलसी दोनों ही अर्पण करना चाहिए। इससे भगवान विष्णु और भगवान शिव दोनों की कृपा हमें प्राप्त होगी।
कि तीसरा सोमवार सबसे महत्वपूर्ण है। सबसे बड़ी बात है कि तीसरा सोमवार जो है कि शुक्ल पक्ष में प्रारंभ हो रहा है, तो शुक्ल पक्ष में जो प्रारंभ हो रहा है तो ये हरिहरात्मक है। इसमें जो है उस शिवलिंग पर या उस शिला पर पूजन करें जिसमें जो है शंकर नारायण शिला हो। शंकर और नारायण दोनों जिस शिला में हो उस शिला का अभिषेक करने का विशेष योग होता है। उस पर जो है शंकर नारायण शिला पर हम बिल्वपत्र और तुलसी दोनों चीज़ अर्पित कर सकते हैं, पहली बात। दूसरी बात यह है कि सबसे बड़ा योग है कि अश्लेषा नक्षत्र है, अश्लेषा मूल का नक्षत्र है, तो अगर कोई व्यक्ति अपनी मूल शांति कराना चाहता है तो उसके लिए यह सोमवार बहुत अच्छा होगा। मूल शांति के दिन अगर वह जिसने अगर अपनी मूल शांति नहीं कराई है, भूल गया है, तो बाद में अगर वह कराना चाहे तो यह दिन उनके लिए, जिसका अश्लेषा नक्षत्र में जन्म हो, अश्लेषा का मूल हो, वही जो है इस दिन जो है रुद्राभिषेक कराएंगे तो उनको मूल शांति से निवृत्ति मिलेगी। दूसरी बात यह है कि याइज नामक योग का निर्माण हो रहा है, जो कि सबसे अच्छा योग है। और तीसरी बात यह है कि सौम्य नामक योगा है, तो ये सौम्यता को प्रदान करने वाले होंगे, शुभता को प्रदान करने होंगे, इससे शुभता जो है प्राप्त होगी। देखिए, याइज योग का शुरुआत जो है आपका शुरुआत तो पहले एक दिन पहले हो जाएगा, लेकिन समापन जो है तीन बजकर के पच्चीस मिनट के लगभग है। और श्लेषा जो है आपका एक दिन पहले अमावस्या को ही शुरू हो गया है और समापन उसका तीन बज के पंद्रह मिनट पर होगा। उसके बाद मघा नक्षत्र लगेगा, तो श्लेषा और मघा दोनों मूल के नक्षत्र हैं, तो इन नक्षत्रों की शांति जो है इस दिन विशेष रूप से की जा सकती है।